आज के इस वीडियो के अंदर हम क्लियर करने वाले हैं कि VMware जो हमारा होता है उसको डाउनलोड कैसे करना है। जब आप पहले डाउनलोड करते थे ऑफिशियल वेबसाइट से, वहाँ पे सिंपल सा आप VMware workstation पे जाते थे, वहाँ सिंपल सा डाउनलोड नाउ पे क्लिक करते थे तो आपका VMware download होना स्टार्ट हो जाता था। बट अभी कुछ टाइम से वहाँ पे प्रॉब्लम चल रहा है, वहाँ पे आपको एक एरर शो करता है अगर वहाँ से आप डाउनलोड करते हो तो, तो वहाँ पे आपको 522 का एरर आपको शो होगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड नहीं कर सकते हो। तो एक्चुअली में कैसे आपको डाउनलोड करना है VMware, वो आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तो सिंपल सा सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ क्या एरर आपको शो होने वाला है। तो हम पहले कैसे करते थे, सिंपल सा आपको टाइप करना है अपने गूगल पे VMware download. Okay, तो आप जैसे टाइप करके एंटर करोगे तो आप देख सकते हो सबसे टॉप पे हमको मिल जाती थी download VMware workstation player. जैसे मैंने क्लिक किया, अब थोड़ा मैं स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो विंडोज़ के लिए यहाँ पे डाउनलोड नाउ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो एरर हमारा आ चुका है। तो यही एरर आपके सामने आने वाला है। तो अब आप इस तरीके से डाउनलोड नहीं कर सकते हो VMware को। अब आपको कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब आपको सिंपल सा VMware को डाउनलोड करने के लिए आपको जाना होगा broadcom पे। उस जगह से आपको VMware को डाउनलोड करना है। वो कैसे करना है, आपको सिंपल सा गूगल पे टाइप करना है VMware download, जैसे अभी हमने किया था। ओके, जैसे मैंने टाइप करके एंटर किया तो जैसे फर्स्ट वाली जो वेबसाइट थी ना उस पर नहीं जाना है आपको, इस पेज पे आपको नहीं जाना, आपको सेकंड वाला जो आपको मिल रहा है ना VMware desktop, इस वाले पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, जैसे मैंने क्लिक कर दिया, अब कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आने वाला है। अभी जो वर्क स्टेशन प्रो है जो इनका फ्री है, आप फ्री में यूज कर सकते हो। पहले कुछ पेड था, कुछ थर्टी डेज़ के लिए कुछ ट्रायल था उसका, बट अभी नहीं है, अभी ये फ्री हो चुका है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ नहीं है, आपको सामने दिख रहा है डाउनलोड जो आपका वर्क स्टेशन वाला है, इस पर आपको क्लिक करना है जस्ट। ओके, जैसे मैंने क्लिक किया, अब ये आपको रीडायरेक्ट करेगा आपके broadcom पे। ठीक है, यहाँ पे आपको एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट कर लोगे उसके बाद आपका VMware जो है डाउनलोड होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो साइन इन करने के लिए बोल रहा है, तो अभी तो हमारा अकाउंट जो है क्रिएट हुआ नहीं है, तो हम साइन इन किससे करेंगे, तो हम लॉगिन नहीं कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सिंपल सा लॉगिन पे क्लिक करना है, यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे जैसे आप क्लिक करोगे फिर से आपके सामने एक डिफरेंट पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो यूजर रजिस्ट्रेशन। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना ईमेल एड्रेस देना है आपको। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपना ईमेल एड्रेस दे देता हूँ। फिर आपको यहाँ पे जो कैप्चा है इसको फिल कर लेना है, जो आपको सामने दिख रहा है इसी को आपको फिल करना है सेम इस इमेज के इस जगह पे। ठीक है, तो यहाँ पे फिल करने के बाद आपको सिंपल सा नेक्स्ट करना है। जैसे मैंने नेक्स्ट किया, फिर इसके बाद आपके सामने आने वाला है OTP। जो आपका ईमेल एड्रेस होगा उस पर आपका एक OTP आएगा, वो आपको यहाँ पे फिल करना है। ठीक है, जैसे मैं अपना OTP यहाँ पे फिल कर देता हूँ।
फिर इसके बाद आपको सिंपल से यहाँ पे नेक्स्ट कर लेना है। अब नेक्स्ट करने के बाद क्या होगा कि आपके सामने यहाँ पे पूरा डिटेल आपको फिल करना होगा, तो ये सब आपको जल्दी से फिल कर लेना है फटाक से, ठीक है। तो मैं फटाक से यहाँ पे फिल कर लेता हूँ और इसके बाद हम अपना अकाउंट जो है क्रिएट कर लेते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है, रजिस्टर्ड सक्सेसफुली। ओके, अब सक्सेसफुल हमारा जो है अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब सिंपल से आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे येस नहीं करना है, आपको आई ऑल पे क्लिक करना है, जैसे मैंने किया, ठीक है। ये बाद में हम क्रिएट कर लेंगे अपना प्रोफाइल। अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा इसको आपको लॉगिन करना है, ठीक है। तो लॉगिन करने के लिए आपको सिंपल से इस लॉगिन पे क्लिक करना है। अगर आप इस लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन नहीं करना चाहते हो तो जो हमारी पहली जो वेबसाइट ओपन हुई थी VMware डेस्कटॉप वाली, उस पर आप आ सकते हो, जैसे मैं आ गया हूँ उस पर। आप सिंपल से आप डाउनलोड जो वर्क स्टेशन है सिंपल सा फिर से क्लिक करोगे तो आपको पहले वाला जो साइन इन करने का जो लॉगिन करने वाला पेज है वो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से भी आप लॉगिन कर सकते हो, जैसा आपको अच्छा लगे वैसा कर सकते हो, आपको लॉगिन ही तो करना है बस। अब यहाँ पे आप देख सकते हो यूजर नेम। अब इस यूजर नेम की जगह आपको डालना है अपना ईमेल एड्रेस, जो आपने वहाँ पे रजिस्टर किया था वही ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। तो मैं अपना यहाँ पे ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ। जैसे मैंने अपना ईमेल एड्रेस जो है फिल कर लिया और जो है नेक्स्ट कर दिया। जैसे ही मैंने नेक्स्ट किया तो आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा लोड करेगा और आपके सामने यहाँ पे पासवर्ड मांगने वाला है आपसे, ठीक है। तो मेरा जो पासवर्ड है मैं यहाँ पे अपना फिल कर देता हूँ अपना पासवर्ड और इसको लॉगिन कर लेता हूँ। तो जैसे मैंने अपना पासवर्ड यहाँ पे फिल कर लिया और लॉगिन कर लिया इसको साइन इन, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो लॉगिन हो चुका हूँ मैं। अब यहाँ पे हमारा स्टार्ट होता है अपना VMware को डाउनलोड करने का स्टेप, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके broadcom का ओपन होने वाला है। अब आपको यहाँ पे सिंपल सा कुछ भी नहीं करना है, जो स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूँ उन्हीं स्टेप्स को आपको फॉलो करना है। फॉलो करोगे तभी आपका VMware जो है डाउनलोड होगा। अब आपको इस डैशबोर्ड पे आने के बाद जो broadcom है इस पे आपको माई डाउनलोड्स पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब माई डाउनलोड्स पे आने के बाद आपको जो प्रोफाइल नेम दिख रहा है आपको सामने डाउनलोड आइकन के जस्ट इस सामने जो, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो इनमें से जो फिफ्थ वाला है VMware cloud foundation, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे यहाँ पे सारे प्रोडक्ट के नेम आपको मिल जाएंगे जो भी इसके VMware के जो हैं वो। तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है सिंपल सा। जैसे मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया VMware Workstation Pro, जैसे ही मैंने यहाँ पे सर्च किया वैसे आपको सामने दिख रहा है कि यहाँ पे हमारे सामने VMware Workstation Pro आ चुका है। अब जस्ट आपको क्लिक करना है। जैसे मैंने VMware Workstation Pro पे क्लिक किया तो आप देख सकते हो सारे प्रोडक्ट्स की लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है। अब जो भी लेटेस्ट जो इसके वर्जन्स चल रहे हैं वो आपको मिलेंगे यहाँ पे, जैसे विंडोज़ के लिए, लिनक्स के लिए जो भी है 17.0 जो चल रहा है वो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो लिनक्स के लिए करना है तो लिनक्स के लिए आप कर सकते हो, बट हम विंडोज़ के लिए कर रहे हैं तो हम विंडोज़ वाला सिलेक्ट करेंगे। तो आपको फर्स्ट वाला सिलेक्ट नहीं करना है, विंडोज़ वाला। इसी में जो है प्रॉब्लम आ रहा है, एक एरर आपको मिल जाएगा इसके अंदर जो आप डाउनलोड नहीं कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे सेकंड वाला जो मिल रहा है ना 17.0 जो ये प्रोडक्ट है ये वाला आपको सिलेक्ट करना है पर्सनल यूज के लिए, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे सेकंड वाला सिलेक्ट किया, पर्सनल यूज वाला सिलेक्ट करना है आपको भी अगर आप विंडोज़ के लिए कर रहे हो तो, और अगर लिनक्स के लिए कर रहे हो तो लिनक्स के लिए भी आपको पर्सनल यूज वाला ही करना है। तो मैं सिंपल सा पर्सनल यूज विंडोज़ के लिए कर रहा हूँ, तो इस पर क्लिक किया तो आप देख सकते हो सारे रिलीज़ जितने भी वर्जन्स हैं इसके आपको सामने दिख रहे हैं। अब जो इसका लेटेस्ट वर्जन है ना 17.5.2, इसको हम डाउनलोड करेंगे। तो सिंपल सा इसके ऊपर आपको क्लिक करना है 17.5.2 पे। जैसे मैंने क्लिक किया, अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आने वाला है। I agree to पे क्लिक करना है, जो भी इसके टर्म कंडीशंस हैं उनको आपको रीड कर लेना है, जितनी भी कंडीशंस को थोड़ा रीड कर लिया करो। अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल से आपको ये क्लाउड वाला आइकन दिख रहा है ना, क्लाउड डाउनलोड वाला आइकन, ये वाला, इस पर आपको जस्ट क्लिक करना है। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो अब यहाँ पे आपको येस या नो, तो आपको येस करना है। येस करने के बाद आपके सामने यहाँ पे क्या आने वाला है कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी, ठीक है। आपका फर्स्ट नेम जो आ जाएगा खुद से फिल होके, लास्ट नेम भी फिल हो जाएगा, ईमेल एड्रेस भी आपको फिल हो जाएगा। बस आपको फिल क्या करना है, आपको एड्रेस, ठीक है, एड्रेस, आपकी सिटी, आपका स्टेट जो है, आपकी कंट्री कौन सी है, आपका जिप जो पोस्टल कोड होता है वो आपको फिल करना है। तो मैं फटाक से अपना एड्रेस यहाँ पे फिल कर लेता हूँ, आपको भी अपना एड्रेस जो है फिल कर लेना है। तो अब आप देख सकते हो मैंने सारा का सारा कुछ फिल कर लिया है। अब आपको सिंपल सा सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करोगे फिर आपका जो है जो भी आपने फिल किया है, जो भी आपका वेरिफिकेशन वो कंप्लीट हो जाएगा। जैसे अभी यहाँ पे लोड कर रहा है तो अभी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करना है, आप सिंपल सा फिर से आप पहले वाले पेज पे आ जाओगे जहाँ से हमने एग्री किया था उसको वही। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ नहीं है, अब एग्री वाला यहाँ पे नहीं आएगा। अब आपको जो डाउनलोड क्लाउड वाला आइकन है फिर से इसी पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्या आ रहा है, H T T P S download. तो आपको सिंपल सा इसके ऊपर फिर से क्लिक करना है। जैसे मैंने फिर से इसके ऊपर क्लिक किया तो आप देख सकते हो जो हमारा VMware है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आपको अपना VMware जो है वर्क स्टेशन प्रो वो डाउनलोड कर लेना है, जो कि प्रो है वो भी फ्री। इस तरीके से आपको VMware के जितने प्रोडक्ट हैं वो डाउनलोड करने हैं। अब आपको ऑफिशियल वेबसाइट से आपको नहीं मिलेंगे। तो मैं यहाँ से इसको कैंसिल कर देता हूँ। और इस VMware को आपको इंस्टॉल करना तो आता ही होगा अपने सिस्टम के अंदर कैसे इंस्टॉल करना है वो मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस में आपको बता चुका हूँ, वो वीडियोस आप देख सकते हो, नहीं पता है आपको तो। इस वीडियो में बस इतना ही आपको बताना था कि VMware को कैसे आपको डाउनलोड करना है। अगर आपका वर्क स्टेशन आपको प्लेयर करना है तो प्लेयर भी आप कर सकते हो इजीली, ठीक है। तो यहाँ से हम बैक चलते हैं। तो जहाँ पे हमारे जो लिस्ट आ रही थी, जहाँ पे हमने सर्च किया था उस जगह पे हम चलते हैं। तो जहाँ पे हम आ चुके हैं, अब यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं अपना वर्क स्टेशन। तो VMware workstation player, तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्लेयर भी हमें मिल चुका है। आप जस्ट आप क्लिक करोगे प्लेयर पे तो आप प्लेयर पे पहुँच जाओगे और यहाँ से भी आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे भी आप 17 इसका जो लेटेस्ट है उसको यूज कर सकते हो और फिर क्लिक करोगे तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को फॉलो करना मत भूलना, ठीक है। तो मिलते हैं आपको एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।